Assalamualaikum, welcome to GFX Mentor, मैं आपके टीचर इम्रान और आज हम देखेंगे class number 5 और आज की class थोड़ी सी लंबी हो सकती है because आज हम raw files download करेंगे और उनको edit करेंगे और आज हम थोड़ा सा master level पे जाएंगे मतलब हम pro चीजें भी use करेंगे means mask और दूसरी चीजें आज हम raw files download करेंगे वो मैं दिखाना चाहरा था किस तरह से कहां से download होंगी अगर आपके फोन में आपके पास camera नहीं है जिस जो raw files generate कर सके तो net से download कर सकते हैं भाई बहुत सारी हैं website तो एक जो website मैं बहुत जादा use करता रहा हूँ इवन मेरी जो camera raw वाली वीडियो थी उसमें भी मैंने वो यूज की थी तो एक website जो मैं सबसे जादा use कर रहता हूँ वो है signature edits और इसके लावा भी होंगी आप google पर search कीजेगा free raw files for edit इस तरह से आपको मिल सकती हैं by the way मैंने अपने phone पर google chrome install किया हूँ सफारी भी यूज कर सकते हैं जो भी आपके phone में browser हो android पर usually google chrome ही मिलता है अगर मैं यहां पर जाकर कर सर्च करता हूँ signature edits ऐसे dot com आ रहा था लेकिन फिर भी आप सर्च कर लें तो यह पहला पहला आ रहा है और free raw photos जो है इस पर मैंने tap किया यह आपको ले जाएगा यहां पर अब इसमें इनके पास ठीक ठाक अच्छी quality में images मौजूद हैं और यह तमाम तर raw files हैं जो कि आप अपने lightroom mobile में lightroom pc में camera raw में सब जगा edit कर सकते हैं इनमें से मैं कोई photo search करना चाह रहा हूँ जिसमें के मैं masking वगरा भी आपको use करके दिखा सकूँ यह एक photo मुझे अच्छी लग रही है इसको download करने के लिए अगर आप top right पर देखें तो एक download का button दिया हूँ मैंने इस पर tap किया और यह आपके पास download होना शुरू हो जाएगी so even अगर आप iPhone पर है see this यह एक file जो है यह 74.9 MB किये it is a big large file जाद रखें का अगर आपका internet connection अच्छा है तो जल्दी लड़ी download हो जाएंगी जैसे यह download हो जाए आपने यह करना है कि open in पर click करना है यह मैं तमाम iPhone वाले हज़रात से कह रहा हूँ मुझे नहीं पता android पर क्या तरीके कार होता है लेकिन yes यह यहां पर आने के बाद आप जरा से नीचे स्क्रॉल करें और यहां पर है आपके पस save to files छीक है save to files में आप बता दें कि कहां save करना है so let's say मैं अपने iPhone पर ही save करना चाह रहा हूँ और let's say मैं एक new folder बनाना चाह रहा हूँ और इसका मैंने नाम रखा raw files and save यह आपकी उस folder में save हो चुकी अब आपने Lightroom लांच करना है और let's say मैं एक नया album बना रहा हूँ create new album और इसका नाम मैंने रख दिया raw ठीक हो गया इस raw के अंदर जाएंगे और मैं यहां पर वो file import करूँगा simply from files पर मैंने क्लिक किया और मुझे यह पता है कि मैंने किस folder में save किया था on my phone and हम जाएंगे raw raw files and यह picture इसको open करें यह आजाएगी आपके इस album में थोड़ी सी बड़ी file है यहाजा थोड़ा सा time लेका लेका लेकिन यह आ जाती है that's it यह यहां पर आ चुकी है raw इस पर लिखावा आ रहा है इसको अगर आप open करें तो यह चीज़ है अब हमें इसको काम करना है कुछ यूँ जैसे मैंने का था अच्छा एक और चीज यार यस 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 भाईया वो slide and tap वाला मसला जोना solve भी नहीं के दे रहा है मैंने जो Q&A वाली वीडियो डाली थी पिछली कल और उसमें मैंने बताया था कि जी आप slide करें tap करें वेज़ पर बहुत सारे लोगों ने फिर कहा कि sir हमारे पास काम नहीं कर रहा and एक बंदे ने मुझे बताया slider पर ही tap करना मैंने उनका comment भी pin कर दिया था exactly मैंने android पे चेक किया तो यह मसला है android पे जब आप slider पे slide कर रहे होते मैं बलके दिखा देता हूं कि जैसे मैं slider पे highlights पे मैं कर रहा हूं मैं image पर tap कर रहा हूं तो यह दिख रहा है लेकिन android पे आपने image पर tap नहीं करना इसी slider पर ही tap करना है ठीक है जी and this will help अब हम image को यहां ले आ चुके हैं simply मैंने यहां पे click किया और यह हमारा image यहां पर आ चुका है as usual हम जाएंगे lights में और exposure अगर आप देखें sky का exposure बहुत high हुआ है अगर मैं इसको low करता हूं तो sky तो किसी हद तक recover हो जाता है लेकिन नीचे वाली चीजें सारी बरबाद हो रही है let's just keep this way मैं इसको इतना exposure बढ़ा रहा हूं अब आप सोचेंगे कि यार यह तो बरबाद हो गया ठैरो जरा सबर करो आ रहे है so masking इसलिए हम use करेंगे इस वक करेंटली मैं focus कर रहा हूं सरफ foreground पे यह जो sky है इसको मैं इतनी जादा value नहीं दे रहा हूं इस वक्त की भी details और निकल के आ रही है so अगर आप इस बंदे पर zoom करें देखें चेहरा कितना जबदतस निकल के आया है इसी shadows से whites पे आ जाएं तो whites को मैं थोड़ा सा बढ़ा रहा हूं बहुत जादा नहीं and blacks को मैं थोड़ा सा कम कर रहा हूं वक्त सही समझाता जो भी color balance रखना तो वो उसने रखाता लेकिन अगर आप चाहें तो change कर सकते हैं आप चाहें कि थोड़ा warm tone आ जाए तो आप इसको warm की तरफ ले जा सकते बिल्कुल और मैं चाहूंगा कि यह इसमें थोड़ा सा warm tone आए इस warm tone से फायदा ही होगा कि हाँ जी हमारा time थोड़ा सा शाम वाला लगने लगेगा बिकरस देखें सूरज जो है काफी नीचे है साथी साथ मैं थोड़ा सा टेंट इसमें डाल रहा हूं अच्छा vibrance को मैं थोड़ा सा बढ़ा रहा हूं इस वक्त इस condition में यूजली हम मैं आपने देखा हो का मैं कमी कर रहा होता हूं मैं थोड़ा सा कलरफुल सा बहुती ब्राइट सा और बहुती हैपी हैपी सा environment दिखाना चाहरा हूं शाम जोती बड़ी खुबसूरत से तो इसलिए थोड़ी सी vibrance बढ़ा रहा हूं सीद कम कर रहा हूं तो फीके कलर जा रहे हैं वाइबरिंस बढ़ा दे ठीक हो गया यहां तक यह होने के बाद अब हम आते हैं अपने mix में और mix में सबसे पहले मैं जा रहा हूं यलोज में यलोज को अगर मैं red की तरफ लेके जाओंगा तो यह बड़ा ही खेजां का मौसम या fall या autumn वाला weather लगने लगेगा लेकिन चुके यह एक field में खड़ा है याने खेट में खड़ा है तो यार हर्याली होनी चाहिए ना भाई मैं इसको green की तरफ लेके जा रहा हूं और greens को जो है वो मैं थोड़ा सा yellow की तरफ ला रहा हूं अब इसकी brightness आप कम करें या जादा करें ऐस सच इतना फरक नहीं आएगा क्यों क्योंके इसमें majority colors जो है वो yellow के है यलो को देख लें अगर आप बढ़ाते हैं यहां से इसकी brightness तो back में देख रहा है कितना difference आ रहा है and saturation थोड़ी सी बढ़ा रहा हूं that's it यहां तक हो गया now अब जो सबसे जादा मसले वाली बात थी वो यह थी कि यार हमारा sky तो बरबाद कर दिया हमरान साब आपने बिलकुल कर दिया अब यहां से यह शुरू हो रहा है mask अब यह mask याद रखेगा यह एक paid option है mask में आप जैसी जाते हैं तो आपके पास एक अलगी interface आ रहा हूता है और यहां पर आपके पास plus sign आ रहा हूता है जैसे ही आप इस पे click करते हैं तो यहां देखेगा आपके बे तहाशा options यह मास्क के एक है select subject then select sky brush linear gradient radial gradient color range luminance death range मैं अगर जाकर के सीधा सीधा कहता हूँ कि sky select करके दे दो इसने कर दिया sky select see अब मैं जो भी काम करूँगा देखें यहां right side पर light पर मैं जा रहा हूँ और मैं इसका exposure down कर रहा हूँ see this हमारा sky वापस आ गया exposure मैंने down किया contrast मैंने down किया highlights मैंने और down की now याद रखिए का देखें highlights को मैं down तो कर रहा हूँ लेकिन यह mountains back में बहुत अजीब से देख रहे है highlights को इतना down ना करें ठीक shadows को बढ़ाएं ज़रा बलके कमी कर दें whites को मैं कम कर रहा हूँ और blacks को भी मैं थोड़ा सा बढ़ा रहा हूँ see blacks को मैं कम करूंगा तो बहुत जादा काला होने लग जाएगा I mean बादल इतने काले अच्छे नहीं लग रहते मैं blacks को थोड़ा सा बढ़ा रहा हूँ so अभी तक कि जो हमने change किया है वो कुछ यह है from this to this है ना मज़िदार सी बैद दूसरी चीज अगर मैं इसमें एक और मास्क लगाना चाहूँ ठीक है मैं इसमें एक और मास्क लगा रहा हूँ और simply मैं मास्क में गया plus पे click किया और मैंने इस बार कहा select subject सब्जेक्ट जैसे ही मैंने किया तो यह जो बंदा खड़ा हूँ यह खुद सब्जेक्ट हो जाएगा यह है पावर मास्क का और इस बंदे को मैं जरा सा जूम करें और मैं इसका exposure तोड़ा सा टाउन कर रहा हूँ कंट्रास्ट कम कर रहा हूँ हाइलाइट्स को कम कर रहा हूँ और shadows को बढ़ा रहा हूँ because मुझे यह थोड़ा सा और bright चाहिए whites को और बढ़ा रहा हूँ ठीक है और temperature मैं इसका थोड़ा सा warm की तरफ लेके जा रहा हूँ तोड़ा सा tint add कर रहा हूँ magenta थोड़ा सा जाद है अगर आप green की तरफ जाना चाहिए तो वहां भी जा सकते कोई मसला नहीं बट मुझे इस वक्त इसमें थोड़ा सा warm temperature चाहिए that's it okay यह हो गया हमारा mask एक और mask मैं डालना चाह रहा हूँ और दूसरा जो gradient है वो मैं linear gradient लगाना चाह रहा हूँ और यहां से मैंने plus किया और यहां से linear gradient लिया और मैं यहां से इस पे एक gradient लगा रहा हूँ याद रखिए का यह सिर्फ इतने हिससे को मैं dark करना चाह रहा हूँ थोड़ा सा इसमें I know बंदा भी आ गया है अभी उसको हम minus कर लेंगे and मैंने यहां से आ करके इसको exposure थोड़ा सा down किया और साथी साथ contrast डाउन किया और highlights को भी थोड़ा सा down किया जादा नहीं shadows को मैं down कर रहा हूँ and whites को बढ़ा रहा हूँ नहीं बिल्के whites को भी नहीं बढ़ा हैं कम कर दें ठीक है blacks भी मैं थोड़ा सा कम कर रहा हूँ temperature में जा रहा हूँ और इसको मैं थोड़ा सा cold कर रहा हूँ see this और से देखीगा उपर sky में blue color आना शुरू हो चुक है तो मैं इसको ठीक ठाक blue की तरफ लेके जा रहा हूँ मैं चाह रहा था sky उपर से थोड़ा सा blue नजर आ है that's it and अब देखें अगर आप इस mask पे click करते हैं click करके रखें तो आपके पास एक menu आएगा and इसमें मैं अगर hide करता हूँ तो आपको feel होगा कि हमने कहां से कहां तक पहुंचे हैं इस simply एक gradient mask है अगर आपको लग रहा है कि जी ये जो हमने gradient डाला था ये इस बंदे के उपर भी आ गया वैसे तो इतना जादा नहीं आया लेकिन अगर आपको लग रहा है तो आप इसमें ये कर सकते हैं कि यहां करना है मैंने का जी select subject so subject को select करके आपके इस particular mask में से subtract कर देगा वैसे ऐस सच इतना बड़ा फर्क नहीं है क्यूंके gradient हम इतना नीचे तक लाए नहीं दे नो यहां तक हमारा result आ चुका है then finally मैं इसमें जा रहा हूं overall light के उपर और मैं जा रहा हूं curves में curves में मैं simply तोड़ा सा contrast add कर रहा हूं बहुत slide सा ठीक है and again as usual मुझे थोड़ा सा faded look अच्छा लगता है तो मैं इसमें थोड़ा सा faded look टाल रहा हूं I know पीछे जो सूरज है वो बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा explode हुआ है क्योंके यह photographer ने ही कुछ ज्यादा मतलब थोड़ा exposure ज्यादा हुआ हुआ है इसमें अब हम मजीद कुछ नहीं कर सकते लेकिन फिर भी अगर आप देखें उपर स्काय में हम बहुत ज्यादा details निकाल कर लाच चुके color grade में मैं जा रहा हूं और grade में मैं ज्यादा अच्छा पिछली last जो थी जिसमें मैं यह बता रहा था मैंने गलती कर दी थी कि shadows, mid tones और highlights में मैं खिचडी मजा दी थी क्योंकि मैं जब scroll किया था तो मैं directly आगया था global के ओपर मैं याद रखिए का global यह वो चीज़े जो कि आप overall image के ओपर एक color tone डालना चाहें ठीक है मैं इस वक्त global पर नहीं जा रहा हूं मैं जा रहा हूं यह आगया हमारा shadows और shadows में मैं डाल रहा हूं अपनी teal color थोड़ इसी tint याद रखिए का बहुत हलका सा ठीक है और shadows को मैं थोड़ा सा highlights की तरफ कर रहा हूं अब इस जगा पर जो यह problem आ रहा है इसका हम क्या कर सकते हैं यहां पर मैं एक काम यह करता हूं कि थोड़ा सा haze डाल देते हैं now haze डालने के लिए मैं यह कर रहा हूं कि एक और new mask ले रहा हूं और इस बार मैं radial gradient लोंगा और यहां से मैं एक radial gradient बना रहा हूं यह क्या करेगा कि जी हम इतने area में कुछ करेंगे क्या करेंगे वो मैं भी बताता हूं मैं simply क्या यहां पर texture थोड़ा सा कम कर रहा हूं clarity थोड़ी सी कम कर रहा हूं और haze मैं minus पर लेके जा रहा हूं तो इससे क्या हो रहा है कि आपके यहां पर इस जग पर cover हो रहा होगा ठीक है तो अगर आप देखें इसको कि हमने क्या किया है यहां तक यह देखें यह थोड़ा सा हेज आना शुरू है अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार यह बहुत ज़्यादा है तो बड़ा सा इसको छोटा कर ले यार क्योंकि यह जो नीचे mountains पर आ र भीतर लग रहा है I think इसमें मजीद तो कुछ और करने की ज़रूती है हाँ अब हम जा रहे हैं थोड़ा सा effects की तरफ मतलब effects से मुराद तोड़ा सा texture डालेंगे overall image में और इसको zoom करके देखें आपको feel होगा बाकाइदा कि texture से क्या हो रहा है कि इस बंदे की shirt के ओपर जो है बहुत जादा pink tone आ चुक है now pink tone हटाने के लिए हम वापिस जा रहे हैं अपने mask के ओपर और जो यह हमने select किया था इस पर जा रहा हूँ और colors में जाएं और यह जो tint हमने डालावा था इसको पीछे ले आया बहुत जादा हो गया था यह ठीक है and थोड़ इसी saturation भी मैं down कर रहा हूँ that's it good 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 and final result from this to this याद रखिएगा it takes lot of time practice करें बेतहाशा practice करें और practice से यह होगा कि आपको confidence कीन होता रहेगा and I'm sure आप बहुत अच्छे edits करने लगा होगा आपको कोई जरूरत नहीं है कहीं से presets download करने की by the way presets की जहां तक बात है अगली class में मैं आपको बता हूँ कि आप अपने presets कैसे बना सकते हो और अगर किसी से share करना है तो वो किस दरा से share कर सकते हो I hope यह class आप लोगों को अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो please like करें शेयर करें दोस्तों के साथ subscribe नहीं किया तो please subscribe करें Thank you करें